Hey everyone, welcome back to my channel. आज की recipe है soyabean आलू की स्वादिष्ट सब्जी। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत जल्दी बनने वाली recipe है और टेस्टी भी। चलिए recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक बर्तन में पानी को अच्छी तरह से उबलने दें और इसमें हम सबसे पहले सोयाबीन को उबाल लेंगे। मैंने यहाँ पे एक कटोरी सोयाबीन लिया है और इसे हमें पानी में सिर्फ पाँच मिनट तक उबालना है, जिससे सोयाबीन बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। लगभग पाँच मिनट उबालने के बाद आप देख सकते हो एकदम सॉफ्ट हो चुका है। अब इसे हम पानी से छान कर निकाल लेंगे और इसमें ठंडा पानी डालकर हम इसे अच्छी तरह से निचोड़ कर जितना भी एक्स्ट्रा पानी है उसे हम निकाल देंगे। बट इस बात का ध्यान रखें, आपको दो से तीन बार पानी चेंज करना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है। जब ये ठंडा हो जाए तब आप इसे अच्छी तरह से निचोड़ लें। मैंने इसका सारा पानी निकाल दिया है। अब एक पैन को हम गर्म करेंगे और उसमें तेल डाल देंगे। और मैंने यहाँ पे चार से पाँच चम्मच तेल लिया है और तेल को गर्म होने देंगे। उसके बाद सबसे पहले हम इसमें सोयाबीन को एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। इसे मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद हम इसे निकाल लेते हैं। आप देख सकते हो इसमें हल्का सा गोल्डन कलर आ चुका है। अब सेम पैन में हम तेल डालेंगे। मैंने यहाँ पे वापस तीन से चार चम्मच तेल लिया है और तेल को हम अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। तेल के गर्म होते ही इसमें हम तेज़पत्ता डालेंगे, हरी मिर्च हरी मिर्च का अमाउंट आप कम ज़्यादा करें, आपको जितना स्पाइसी चाहिए। अब इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट कर हम इसे तब तक भूनेंगे जब तक ये अच्छी तरह से लाइट ब्राउन कलर में नहीं आ जाता। प्याज फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे भी कुछ मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए। अब इसमें हम कुछ ड्राई मसाला डालेंगे। मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच जीरा का पाउडर लिया है, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर और यहाँ पे मैंने आधी छोटी चम्मच गरम मसाला लिया है। अब इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देते हैं और नमक स्वाद अनुसार आप इसमें डालकर इसे अच्छी तरह से मिला लें। मसाला अच्छी तरह से मिल चुका है। अब इसमें हम साथ में टमाटर भी डाल देंगे। मैंने यहाँ पे एक स्मॉल साइज़ का टमाटर लिया है, इसे अच्छी तरह से मिला देते हैं और अब इसे कवर करके हम लो फ्लेम में पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे ताकि टमाटर अच्छी तरह से पेस्ट बन जाए। और आपको बीच बीच में इसे एक मिला लेना है ताकि मसाला नीचे से जले नहीं। मैंने पाँच से छः मिनट के बाद इसे अच्छी तरह से एक बार मिला लिया है और इसे अब वापस हम कवर करके पकने देंगे ताकि टमाटर पूरी तरह से गल जाए और मसाला भी फ्राई हो जाए। और मैंने यहाँ पे एक बॉईल आलू लिया है। आपको इस तरह से हाथों से इसको मैश करके डालना है, छोटे छोटे चंक में आप इसे रखें जिससे आपका ग्रेवी बहुत अच्छा बनेगा।
लगभग 10 मिनट कंप्लीट होने के बाद आप देख सकते हो टमाटर पूरी तरह से गल चुका है। आप चाहे तो इसका छिलका निकाल कर साइड कर सकते हैं। और दोस्तों आप देख सकते हो इससे मसाले से तेल अलग हो रहा है। तो अब इसमें हम उबला हुआ आलू डालेंगे और इसे मसाले के साथ कुछ मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे ताकि आलू का कलर फीका ना रहे। बस आपको आलू को एक से दो मिनट के लिए बस मसाले के साथ फ्राई कर लेना है। ये फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ सोयाबीन डालेंगे और इसे भी मसाले के साथ हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं। ये अच्छी तरह से मिल चुका है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। मैंने यहाँ लगभग 300 सौ एम एल पानी लिया है एक बड़ा गिलास में। और पानी डालने के बाद इसमें हल्का सा मैंने नमक ऐड किया है। आप नमक टेस्ट कर ले, उसके हिसाब से आप इसमें नमक डाल सकते हैं। और आप इसे हम कवर कर देंगे और इसका फ्लेम मीडियम कर दें और मीडियम फ्लेम में इसे पाँच से छः मिनट के लिए उबलने दें ताकि जो मसाला का फ्लेवर है वो सोयाबीन में अच्छी तरह से अंदर चला जाए। लगभग पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो इसका ग्रेवी में थिकनेस आ चुका है। आलू को अगर आप उस तरह से मैश करके डालेंगे तो आपका ग्रेवी बहुत अच्छा बनेगा। आप देख सकते हो अब इसका फ्लेम आप बंद कर दें और इसे हल्का सा ठंडा होने के बाद आप देखिए इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। और आप इसे गर्मा गर्म रोटी, राइस या पराठा के साथ खाकर देखिए, यकीन मानिए आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। अगर आपको मेरी recipe achi Lage है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हो सिंपल टेस्टी recipe के साथ, तब तक के लिए bye, take care and thank you for watching.